भारतीय किसान यूनियन के नेताओं ने क्षेत्र के गांव में ग्राम किसान कमेटियां बनानी शुरू कर दी हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में किसानों के द्वारा 26 जनवरी के कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर करनाल के इंद्री के गांव-गांव में जाकर कमेटियों का गठन किया जा रहा है। किसान नेताओं ने चेतावनी दी कि हर हाल में 26 जनवरी को दिल्ली में ट्रैक्टरों के साथ परेड में शामिल होंगे और जब तक 3 कृषि कानून वापस नहीं लिए जाएंगे तब तक किसान आंदोलन जारी रहेगा। भारतीय किसान यूनियन के नेता मंजीत चौगावा व सतीश कलसौरा की अगुवाई में कई गांवों में किसानों की कमेटियां गठित की गई हैं। किसान नेताओं का कहना है कि ग्रामीणों में आंदोलन को लेकर काफी उत्साह है और 49 दिन से किसान कड़ाके की ठंड में आंदोलन में डटे हुए हैं। उन्होंने कहा कि जिला यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, अंबाला के किसान 23 जनवरी और करनाल जिले के किसान 24 जनवरी को ट्रैक्टर लेकर दिल्ली के लिए रवाना होंगे। भाकियू चढ़ूनी के ब्लॉक प्रधान मंजीत चौगावा व भाकियू के ब्लॉक प्रधान सतीश कलसौरा ने कहा कि किसान आंदोलन को लेकर गांव-गांव में जाकर कमेटियों का गठन किया जा रहा है। वीरवार की सुबह से गांव में बैठकें शुरू कर दी हैं और धुमसी गांव में 21 सदस्यों की किसान कमेटी बनाई गई है, जिसमें किसान अमरजीत सिंह को प्रधान बनाया गया है। गांव में किसान कमेटियां गठित कर प्रधान बनाए गए हैं। बताते चले कि किसान कृषि कानून के विरोध में काफी समय से आंदोलनरत हैं। किसानों और सरकार के बीच कई बार बातचीत हो चुकी है, लेकिन कोई बात नहीं बनी। इसी कड़ी में किसान अपना संघर्ष भी तेज कर रहे हैं। बता दें कि भारतीय किसान यूनियन के नेताओं ने क्षेत्र के गांव में ग्राम किसान कमेटियां बनानी शुरू कर दी हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में किसानों के द्वारा 26 जनवरी के कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर करनाल के इंद्री के गांव-गांव में जाकर कमेटियों का गठन किया जा रहा है।
आज का कार्यक्रम ये है, गांव धुमसी में कमेटी बनाई है और इनको जिम्मेवारी दी गई है। और गांव धुमसी में आज बढ़िया, बहुत बढ़िया मीटिंग हुई है और इसमें गांव वालों ने बड़ा जोश है भाई आंदोलन के लिए, गंभीर हैं, बहुत सोच रहे बैठे भाई हमारे किसान। 49वां दिन हो गया जो इस ठंड में बॉर्डरों पे बैठे हैं और वे उनके अंदर भी इतने जोश है जितना अब गांव के अंदर भी पूरा जोश आ चुके हैं। और ये 20-25 ट्रैक्टर लेकर जैसे भी हमारे आदेश होंगे वे कहाँ भी इकट्ठे होंगे, 24 तारीख ना इन्हें चलना है, 24 तारीख को चल के हमने दिल्ली पहुंचना है। और यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, अम्बाड़ा 23 तारीख को निकलेगा और करनाल जिला पूरा इकट्ठा होगा 24 तारीख को जाएगा।
आंदोलन को लेकर गांव-गांव में जाया जाए और कमेटियां बनाई जाए। आज इंद्री हलके का एक बहुत ही बड़ा गांव है, गांव धुमसी, उसमें स्टार्टिंग की है। 20-21 मेंबरों की इसमें कमेटी बनाई है और अमरजीत सिंह धुमसी को इसमें प्रधान इसमें जिम्मेवारी सौंपी गई है और पूरे गांव ने किसान यूनियन का समर्थन किया। और जो 24 तारीख को पूरे करनाल जिले से काफिला ट्रैक्टरों का जाएगा, उसमें इन्होंने हमको आश्वासन दिया कि कम से कम 21 ट्रैक्टर हम लेके जाएंगे। हम सारे गांव का धन्यवाद करते हैं। और जो हमारी कमेटी बनाने की और 24 तारीख के लिए प्रोग्राम में लोगों को जागरूक करने की जो मीटिंगें हैं, पंचायतें हैं, वो स्टार्ट आज हमने गांव धुमसी से किया।
तो जैसे FIR दर्ज हुई कुछ किसान क्या मतलब?
बिल्कुल FIR तो ये जितनी मर्जी करते रहे, हमने इनको पहले भी बोल दिया। FIR तो इन्होंने 10 सितंबर में जब हमने पीपड़ी रैली करी थी उसमें भी की थी 307 की। 34-35 मुकदमे इन्होंने गुरनाम सिंह पे भी दर्ज किए हैं, 71 मुकदमे इन्होंने अब भी दर्ज किए हैं। ये प्रशासन का काम है, प्रशासन अपना काम करते रहे और हम किसान अपना काम करते रहेंगे। ये किसान पर्चों से, FIR से, इनसे घबराने वाला नहीं है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.